सबको नमस्कार दिल्ली चुनाओं के पहले हम लोगों ने वादा किया था कि जैसे दिल्ली में 24 घंटे बिजली आम आदमी पार्टी की सरकार ने पिछले 5 साल में सुनिश्चित की है ऐसे ही अब आने वाले 5 साल के अंदर दिल्ली में आपके घर में साफ सुत्रा 24 घंटे पानी सुनिश्चित करेंगे आज मुझे कहते हुए खुशी है कि हमने उस प्रक्रिया को शुरू कर दिया परसों दिल्ली जलबोड की मीटिंग हुई थी और इस दिल्ली जलबोड की मीटिंग में हमने कंसल्टेंट की नियुक्ति के लिए एक कंसल्टेंट को नियुक्त करने के लिए जो हमें सुझाव देगा कि दिल्ली में हर घर में 24 घंटे पानी पहुचाने के लिए क्या क्या करने की जरूरत है ये सुझाव देने के लिए हमने कंसल्टेंट की न्युक्ती करने के लिए कारवाई शुरू कर दिये करोना हो गया था करोना की वज़े से लेट हो गई नि तो कंसल्टेंट की न्युक्ती की कारवाई हम लोग मार्च या अप्रेल में ही कर देते हैं हम यह समझना पड़ेगा कि दिल्ली में आज पानी की किल्लत क्यूं है दिल्ली में आपके घर में 24 घंटे पानी क्यूं नहीं आता है दिल्ली देश की राजधानी है आप दुनिया की किसी राजधानी में जाएए टोकियो में जाएए लंडन में जाएए पैरिस में जाएए वाशिंटन में जाएए वहाँ पे आपको 24 घंटे पानी अपनी टूटी से मिलता है और साफ सुत्रा पानी मिलता है दिल्ली में क्यों नहीं मिलता है हमारे दिल्ली में प्रेशर इतना कम आता है कि लोगों को पंप लगाना पड़ता है पंप से चड़ाना पड़ता है और एक आदमी पंप लगा ले तो फिर अगले वाले के घर में नहीं आता पानी सबको अपने घर में टंकियां बनानी पड़ती है पानी स्टोर करना पड़ता है यह सब खतम करना है जैसे दूसरे देश की राजधानियों में 24 घंटे पानी मिलता है पूरे प्रेशर पे मिलता है किसी टंकी की जुरूरत नहीं होती कोई पंप नी लगाना पड़ता ऐसे ही अब दिल्ली में करके दिखाएंगे ऐसे ही अब दिल्ली में करेंगे पानी की सप्लाई दिल्ली के अंदर जैसे विक्सत देशों में बड़े बड़े देशों में आधुनिक्स देशों में जैसे सप्लाई होती है ऐसे दिल्ली में करे है इसका मतलब के दिल्ली में दो करोड की जनसंख्या है कि इसका मतलब हुआ कि हर दिल्ली में हर travaill के लिए जाये वो गरीबो जाये अमीरो जाये आद्मी ओव चै और तो चै इस जाय том में और जया ओओ जौस द्र्म को चै बूढ़ा ओं पेरं ऐ बच्चा हो हर व्यक्ति के लिए प्रति दिन 116 लीटर पानी का उत्पादन होता है इसमें सारा पानी आ गया प्रति व्यक्ति 116 में इसमें इंडस्ट्री वाला पानी भी आ गया बड़े-बड़े स्वेमिंग पूर में पानी जाता है वो भी आ गया, खेती का पानी भी आ गया, सारी किसम का पानी आ गया, तो बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं है, लेकिन बहुत कम भी नहीं है, तो एक तरफ अपने को दिल्ली में पानी की उपलब्धता, पानी की एविलिबिलिटी बढ़ानी है, ताकि दिल्ली में पानी है ताकि दिल्ली को और पानी मिल सके तो एक तरफ तो वो बात चल रही है लेकिन दिल्ली में जितना पानी है ये जो 930 mgd पानी है ये जो 116 लीटर पानी हर व्यक्ति के लिए है ये पानी कहां जाता है ये पानी चोरी हो जाता है इसमें से काफी पानी ये पानी लीक हो जाता है इसकी कोई एकाउंटिबिलिटी नहीं है 176 लीटर पानी भी कम नहीं होता तो एक तरफ अपने को अब इस पानी का मैनेजमेंट ठीक करना इसकी एकाउंटिबिलिटी करनी है जैसे एक वाटर पानी जब बाहर निकला इसकी एक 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 यजेस्टी होनी चाहिए हर बूढ पानी की अकॉंटेबिलिटी होनी है। अभी दिली में काफी पानी वेस्ट होता है, अभी दिली में पानी का मैनेजमेंट सही नहीं है, अभी दिली के पानी के अकाउंटेबिलिटी बिलकुर नहीं है, सिस्टम के अकाउंटेबिलिटी बिलकुर नहीं है, तो यह जो कंसल्टेंट हम हायर कर रहे हैं, यह हमें लेकर आने हैं आज हम पता है बाबा आदम के जमाने में जी रहा हैं आज अगर हमें एक इलाके से पानी कम करके दूसरे इलाके में पानी भेजना उना तो हमारा वालव वाला बंदा जाता है और वो वालव की तीन चूडियां घुमा के आता है आज दुनिया के देशों में ऐसी टेकनोलोजी है, दुनिया के देश तो क्या है, हमारे जलबोड के अंदर भी कुछ-कुछ हिलाकों में किया है, कि सेंट्रल कंट्रोल रूम में बैठ के आप बटन दबाके किसी भी वाल्व को रिमोट कंट्रोल से घुमा सकते हो, किसी भी वाल्व को कम ज्यादा कर सकते हो, वो टेकनोलोजी, सेंट्रल कंट्रोल रूम में पता होता है कि किस पाइपलाइन में कितना पानी जा रहा है, किस इलाके में कितना पानी जा रहा है, रियल टाइम बेसेस के अंदर हमें पता होता है कि कहां कितना पानी जा रहा है, कहां लीक हो रहा है, कहां क्या हो रहा है, सारी चीज कंट्रोल रूम से सुनिश्चित कर सकते हैं, एसकाड़ा सिस्टम कहते हैं इसको, तो यह जो हमें वो टेकनोलोजी के बारे में बताएगा. तो अब हमें एBon 16 घंटे पानी दिल्ली को देने की परक्रिया उस दिशा में हमें उस दिशा में चलना शुरू कर दिया है। कुछ मैं कल पढ़ रहा था अख़वारों में कुछ विपक्ष के कुछ साथियों को कुछ गलत फहिम है कि प्राइविटाइजेशन कर रहे हैं, कोई प्राइविटाइजेशन नहीं कर रहे हैं, मैं तो खुद प्राइविटाइजेशन के पानी का प्राइविटाइजेशन हो कोई नहीं सकता किसी भी हालत में नहीं हो सकता इस बारे में आप बिल्कुल सुनिश्चित रहें बहुत बहुत शुक्रिया